दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें।
आज की सबसे बड़ी खबर, पटना, आरा और सबौर में खुलेंगे नए कृषि कॉलेज। बिहार में किसानों के लिए खर्च होंगे 2000 करोड़ रुपए। जी हाँ, बिहार में तीन नए कृषि कॉलेजों की स्थापना होगी। तीनों सबौर कृषि विश्वविद्यालय के अधीन होंगे। सबौर में कृषि जैविक तकनीकी कॉलेज, आरा में कृषि अभियंत्रण कॉलेज और पटना में कृषि व्यवसाय प्रबंधन कॉलेज स्थापित किए जाएंगे। यह घोषणा मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने रविवार को स्वतंत्रता दिवस पर गांधी मैदान में आयोजित राजकीय समारोह में की है। मुख्यमंत्री ने कहा कि बिहार में जैविक खेती और इंजीनियरिंग के साथ विपणन और प्रबंधन के कार्य में दक्षता हासिल कर सकेगा। साथ ही उन्होंने कहा कि जिन बच्चों के हृदय में छेद है उनकी पूरी चिकित्सक का भार उठाने का प्रबंध किया गया है। अहमदाबाद के सत्य साई अस्पताल में इसका इलाज होगी। अगली बड़ी खबर, बिहार में रसोई गैस का कनेक्शन मुफ्त, एड्रेस प्रूफ की भी नहीं, रेगुलेटर भी मिलेगा फ्री। जी हाँ, बिहार में उज्ज्वल योजना के दूसरे चरण की शुरुआत हो गई है। इसके तहत मुफ्त कनेक्शन लिया जा सकता है। उज्ज्वला योजना के दूसरे चरण में बड़ा बदलाव यह है कि इस बार बिना एड्रेस प्रूफ भी रसोई गैस कनेक्शन ले सकते हैं। प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना के दूसरे चरण की शुरुआत उत्तर प्रदेश के महोबा से 10 अगस्त से की गई थी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इसका वर्चुअल उद्घाटन किया था। अब बिहार में भी इस योजना की शुरुआत कर दी गई है। आईओसी की चीफ मैनेजर समन्वय एवं विकास वीना कुमारी ने कहा कि बिहार में प्रधानमंत्री उज्ज्वल योजना के दूसरे चरण की शुरुआत कर दी गई है। इसमें खास बात यह है कि प्रधानमंत्री उज्ज्वल योजना के दूसरे चरण में बिना एड्रेस प्रूफ में भी कनेक्शन मिल जाएगा। आवश्यक कागजात के साथ रसोई गैस कनेक्शन के लिए आप आवेदन कर सकते हैं। बड़ी खबर, बिहार में 19 अगस्त तक परेशान करेगा मौसम, उत्तर में बारिश तो दक्षिण में सताएगी गर्मी। जी हाँ, बिहार में मानसून की ट्रप लाइन का पश्चिमी भाग हिमालय के तराई में स्थित है तो पूर्वी छोर गोरखपुर, गया, जमशेदपुर से होकर दक्षिणी पूर्व बंगाल की खाड़ी की ओर अग्रसर है। वहीं उत्तर आंध्र प्रदेश तट से दूर मानसून पश्चिम बंगाल की खाड़ी के ऊपर बने चक्रवर्ती परिसंचरण अब पश्चिम मध्य एवं उससे सटे पश्चिमी बंगाल की खाड़ी के ऊपर स्थित है। इसके प्रभाव से अगले 24 घंटे के दौरान उत्तर मध्य एवं उत्तर पूर्व के कई स्थानों पर हल्के से मध्यम स्तर की बारिश तो उत्तर पश्चिम भाग के सीतामढ़ी, अररिया, किशनगंज, पूर्वी चंपारण के कुछ भागों में मेघ गर्जन के साथ भारी बारिश के आसार है। मौसम विज्ञान केंद्र से प्राप्त जानकारी के अनुसार राज्य के दक्षिणी मध्य बिहार, पटना, गया, नालंदा, शेखपुरा, नवादा, बेगूसराय, लखीसराय, जहानाबाद के कुछ हिस्सों में हल्के से मध्यम स्तर की बारिश का पूर्वानुमान है। यह स्थिति अगले 19 अगस्त तक बने रहने की संभावना है। बीते 24 घंटे दौरान राज्य के प्रमुख जिलों में अधिकतम तापमान की बात करें तो पटना का अधिकतम तापमान पैंतीस दशमलव छह डिग्री सेल्सियस रहा। वहीं गया का पैंतीस दशमलव दो डिग्री, भागलपुर का छत्तीस दशमलव एक डिग्री, पूर्णिया का बत्तीस दशमलव एक डिग्री तो मुजफ्फरपुर का तीस डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। अगली बड़ी खबर, बिहार में बाढ़ के हालात यथावत, गंगा 146 तो कोसी 174 सेंटीमीटर लाल निशान के पार। जी हां, कटिहार जिले के महानंदा नदी के जलस्तर में दूसरे दिन भी वृद्धि दर्ज की गई, जबकि गंगा, कोसी, बरंडी व कारी कोसी नदी का जलस्तर में उफान जारी रहा। यह चारों नदी लाल निशान के ऊपर बह रही है। बाढ़ नियंत्रण प्रमंडल के अनुसार महानंदा नदी का जलस्तर सभी स्थानों पर अप्रत्याशित तरीके से बढ़ रही है। बाढ़ नियंत्रण प्रमंडल की रिपोर्ट के अनुसार गंगा नदी रामायणपुर में खतरे के निशान से बिरासी सेंटीमीटर ऊपर बह रही है, जबकि यही नदी कारागोड़ा घाट पर लाल निशान से 146 सेंटीमीटर ऊपर बह रही है। कोसी व बरंडी नदी लाल निशान से क्रमशः एक सौ बहत्तर व 124 सेंटीमीटर ऊपर बह रही है। आपको बता दें कि नदियों के जलस्तर में लगातार हो रही वृद्धि से कुरसेला, बरारी, मनसाई, अहमदाबाद एवं मनिहारी प्रखंड के कई पंचायत बाढ़ से प्रभावित हो गया है। जिला प्रशासन ने राहत एवं बचाव कार्य शुरू किए जाने का दावा किया है। अगली बड़ी खबर, बिहार में बाढ़ का कहर, भागलपुर कहलगांव के बीच भी ट्रेन सेवा ठप हुई, कुछ का रूट बदला तो कुछ भी रद्द। जी हाँ, बिहार में गंगा का जलस्तर लगातार बढ़ ही रहा है। इसके कारण अब जमालपुर से साहिबगंज तक रेल सेवा ठप हो गई है। पिछले दो दिनों से भागलपुर जमालपुर के बीच ट्रेनों का परिचालन बंद हो गया है। सोमवार पौने तीन बजे से भागलपुर कहलगांव के बीच भी अप व डाउन दोनों लाइनों पर ट्रेनों के परिचालन को रोक दिया गया है। लेक मलका के पास ब्रिज नंबर एक सौ चौवालीस ए ग्रेड तक पानी पहुंच गया था, इसीलिए डीआरएम ने तत्काल इस रेलखंड पर ट्रेन परिचालन रोकने का निर्देश दिया है। इस रेलखंड से चलने वाली ट्रेनों का या तो रद्द कर दिया गया है या दुमका और बांका होकर डाइवर्ट कर दिया गया है। बड़ी खबर, बीएसबी परीक्षार्थी ध्यान दे, बिहार बोर्ड ने बढ़ा दी है मैट्रिक में रजिस्ट्रेशन कराने की अंतिम तिथि। जी हां, बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने एक बार फिर से मैट्रिक परीक्षा का रजिस्ट्रेशन करने की तारीख बढ़ा दी है। अब स्टूडेंट 31 अगस्त तक बिहार बोर्ड की वेबसाइट पर जाकर रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। बिहार में 2022-23 में मैट्रिक का एग्जाम लिया जाएगा। बोर्ड ने तीसरी बार रजिस्ट्रेशन की तारीख बढ़ाई है। अगली बड़ी खबर, बिहार बोर्ड से इंटर एडमिशन के लिए मेरिट लिस्ट का इंतजार होगा खत्म, 17 लाख सीटों पर नामांकन। जी हां, बिहार विद्यालय परीक्षा समिति बुधवार को इंटर में नामांकन के लिए पहली मेगा सूची जारी कर देगी। इसके लिए समिति की ओर से तैयारी कर ली गई है। पहली मेगा सूची के आधार पर 18 से 24 अगस्त तक नामांकन होगा। बोर्ड की वेबसाइट online dot com पर छात्र इस्तेमाल कर सकते हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि राज्य के विभिन्न इंटर कॉलेजों में इस वर्ष कुल सत्रह लाख सीटों पर नामांकन होना है। इस संबंध में बोर्ड जिला शिक्षा अधिकारियों को निर्देश पहले ही जारी कर चुका है। इंटर में नामांकन के लिए बोर्ड पहले ही आवेदन प्राप्त कर चुका है। अगली बड़ी खबर, पीएम मोदी से बात करने के बाद ही जातिगत जनगणना कराने पर फैसला लेंगे नीतीश कुमार। जी हाँ, जातिगत जनगणना कराने पर बिहार सरकार अभी कोई पहल नहीं करेगी। मुख्यमंत्री ने कहा कि जहां तक राज्य सरकार द्वारा जातिगत जनगणना कराने की बात है तो पहले केंद्र सरकार से बात हो जाए, उसके बाद ही कोई निर्णय होगा। इस संबंध में केंद्र से बात किए बिना कोई फैसला कैसे हो सकता है। नीतीश कुमार ने कहा कि हम लोग तो चाहते हैं कि जातिगत जनगणना हो, लेकिन पहले प्रधानमंत्री से बात की जाएगी। उन्होंने आगे कहा कि हमने जातीय जनगणना को लेकर पीएम मोदी को पत्र लिखा है, उस पत्र का जवाब हमें तेरह अगस्त को मिला है। प्रधानमंत्री की तरफ से कहा गया है कि आपका पत्र हमने पाया है। नीतीश कुमार ने कहा कि जब प्रधानमंत्री ने कह दिया है कि आपका पत्र मिला तो ऐसे में हम अब उनके बुलाने का इंतजार करेंगे। बड़ी खबर, केंद्रीय मंत्री बनने के बाद पहली बार पटना आए आरसीपी सिंह, जोरदार स्वागत के बीच पहुंचे जदयू कार्यालय। जी हां, भारत सरकार में केंद्रीय मंत्री व जदयू के पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष आरसीपी सिंह कल पटना पहुंचे। केंद्रीय कैबिनेट में मंत्री बनने के बाद आरसीपी सिंह पहली बार बिहार लौटे हैं। पटना में उनका जोरदार स्वागत किया गया। एयरपोर्ट में समर्थकों की हुजूम के साथ आरसीपी सिंह को पार्टी कार्यालय तक लाया गया। बड़ी खबर, लालू के बेटे तेज प्रताप के आचरण से नाराज राजद अध्यक्ष जगदानंद सिंह को बीजेपी से ऑफर। जी हां, पूर्व मंत्री तेज प्रताप के आचरणों से नाराज होकर घर बैठ गए राष्ट्रीय जनता दल के प्रदेश अध्यक्ष जगदानंद को भाजपा ने शामिल होने का न्योता दिया है। सोमवार को पार्टी कार्यालय में आयोजित सहयोग कार्यक्रम में उन्हें यह ऑफर दिया गया है। राजस्व एवं भूमि सुधार मंत्री राम सूरत कुमार ने कहा कि जगदा बाबू का राजद में अपमान हो रहा है, यह नाराज भी है। भारतीय जनता पार्टी उन्हें सादर आमंत्रित करती है। अब उनकी इच्छा हो वे भाजपा में शामिल हो सकते हैं, यहाँ उन्हें पूरा सम्मान दिया जाएगा।
सबसे बड़ी खबर, रक्षाबंधन पर परिवहन विभाग की सौगात, राखी के दिन सिटी सर्विस की बसों में महिलाएं कर सकेंगी फ्री यात्रा। जी हां, 22 अगस्त को रक्षाबंधन का त्योहार है। रक्षाबंधन का त्योहार बहन भाई के बीच प्रेम का प्रतीक है। इसमें बहन भाई को तिलक लगाकर उसके दीर्घ आयु की कामना करती है। अब रक्षाबंधन के दिन परिवहन विभाग भी महिलाओं को एक सौगात देने जा रही है। बिहार राज्य पथ परिवहन निगम के सिटी सर्विस की बसों पर रक्षाबंधन के दिन महिलाएं निःशुल्क यात्रा कर सकेगी। राखी के दिन बस से सफर करने पर उनसे बस का किराया नहीं लिया जाएगा। परिवहन विभाग मंत्री शीला कुमारी ने बताया कि रक्षाबंधन के मौके पर महिलाओं की निःशुल्क यात्रा के लिए कई संगठनों ने विभागों से अनुरोध किया गया था।
बड़ी खबर, बिहार के डेढ़ सौ अंचलों में मॉडर्न रिकॉर्ड रूम बनकर तैयार, अब मामूली शुल्क पर मिल सकेंगे जमीन के दस्तावेज। जी हां, बिहार के सभी अंचलों में रिकॉर्ड रूम को चालू करने का लक्ष्य सरकार ने रखा है। अब तक करीब डेढ़ सौ अंचलों के मॉडर्न रिकॉर्ड रूम पूरी तरह से तैयार हो गए हैं। इसके उद्घाटन के बाद लोग अपने अपने अंचलों में जाकर मॉडर्न रिकॉर्ड रूम का लाभ उठा पाएंगे। इस बात की जानकारी राजस्व एवं भूमि सुधार मंत्री राम सूरत कुमार ने दी है। आपके जानकारी के लिए बता दें कि रैयत जमीन से जुड़ी सभी तरह के दस्तावेज की प्रति रिकॉर्ड रूम से लोग प्राप्त कर सकते हैं। इसमें पंजी टू खतियान समेत अन्य दस्तावेज शामिल है। इसके लिए उन्हें मामूली शुल्क का भुगतान करना होगा। शुल्क दस्तावेज के आकार के आधार पर दस रुपये से पचास रुपये के बीच रखा गया है। खबर, युवाओं के लिए नौकरी का जबरदस्त ऑफर, एक सौ सैंतीस पदों पर बम्पर बहाली, 27 अगस्त तक करें अप्लाई। जी हां, युवाओं के लिए नौकरी का सुनहरा मौका आया है। Power grid corporation of India में जॉब करने के लिए जबरदस्त वैकेंसी आई है। यहां के अलग अलग इंजीनियरिंग ट्रेड में फील्ड इंजीनियर, फील्ड सुपरवाइजर के पोस्ट पर भर्ती के लिए आवेदन लिए जा रहे हैं। उम्मीदवार अंतिम तारीख यानी 27 अगस्त 2021 तक ऑफिशियल वेबसाइट www.powergridindia.com के माध्यम से ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। आपको बता दें कि power grid corporation of India में फील्ड इंजीनियर इलेक्ट्रिकल के 48 पद, फील्ड इंजीनियर सिविल के 17 पद, फील्ड सुपरवाइजर इलेक्ट्रिकल के 50 पद, फील्ड सुपरवाइजर सिविल के 22 पदों पर बहाली होनी है। शुल्क की बात करें तो S C, S T, P W D, ex serviceman को इसमें छूट मिली है। वहीं फील्ड इंजीनियर के लिए चार सौ रुपये और फील्ड सुपरवाइजर को तीन सौ रुपये आवेदन शुल्क के रूप में देने होंगे। बड़ी खबर, बिहार में भूमि सुधार के लिए डीसीएलआर का नहीं लगाना होगा चक्कर, ये तरीका अपनाकर दाखिल खारिज में करवा सकते हैं सुधार। जी हां, बिहार में अब दाखिल खारिज में सुधार करवाने के लिए आपको अनुमंडल कार्यालय का चक्कर लगाना नहीं पड़ेगा। दरअसल बिहार सरकार का राजस्व विभाग अब दाखिल खारिज में सुधार की प्रक्रिया डिजिटल करने जा रहा है। इसके तहत अब लोगों को दाखिल खारिज सुधार के लिए राजस्व विभाग के वेबसाइट पर अप्लाई करना होगा। जानकारी के अनुसार दाखिल खारिज अपील बाद मैनेजमेंट सिस्टम के लागू होने के बाद आवेदक को म्यूटेशन मामले में अपना केस नंबर और अंचल अधिकारी के आदेश के छायाप्रति के साथ भूमि सुधार उप समाहर्ता कार्यालय जाकर आवेदन देना होगा। वहां मौजूद कंप्यूटर ऑपरेटर आवेदन की ऑनलाइन एंट्री करेगा, आवेदक को उसकी पावती देगा। पावती पर ऑटो जनरेटेड केस नंबर दर्ज होगा। इस नंबर के आधार पर ही आवेदक आवेदन के बारे में घर बैठे जानकारी हासिल करेगा। बताते चले कि सरकार की ओर से इस काम को लेकर पिछले दिनों आधिकारिक वेबसाइट को रीडिजाइन किया गया था। दाखिल खारिज से संबंधित मामले में ऑनलाइन प्रयोग के लिए Bihar Bhumi dot Bihar dot government dot in पर जाकर काम कर सकेंगे।
और अंत की बड़ी खबर, लॉर्ड्स पर विराट की जीत, भारत एक सौ इक्यावन रन से जीता। जी हाँ, भारत ने इंग्लैंड को दूसरे टेस्ट में हराकर पांच टेस्ट की सीरीज में एक जीरो की बढ़त बना ली है। लॉर्ड टेस्ट में टीम इंडिया ने इंग्लैंड को एक सौ इक्यावन रन से हराया है। जसप्रीत बुमराह और मोहम्मद शमी की नवासी रन के नाबाद साझेदारी के बदौलत भारत ने दो सौ बहत्तर रन का टारगेट दिया था। इसके जवाब में इंग्लिश टीम एक सौ बीस रन पर ऑल आउट हो गई। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि आपके अनुसार बिहार में कोरोना प्रोटोकॉल का पालन सही तरीके से किया जा रहा है या नहीं। इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।